और इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है नई दिल्ली से जहां सरकार ने 26 दवाओं को अवश्चेक सूची से हटा दिया है दवाओं के सेवन से मरीजों में कैंसर होने की संभाव न थी जिसको लेकर सरकार ने 26 दवाओं को अवश्चेक सूची से हटा दिया है और आपको बता दे कि स्वास्ट मंत्री मंसुक मंडाविया ने जारी की है संशोधित सूची वहीं 27 श्टेडियों में 384 दवाएं शामिल है संशोधित लिस्ट में रेनिटी डीन भी शामिल है तो बड़ी खबर नई दिल्ली से जहां सरकार ने 26 दवाओं को अवश्चक सूची से हटा दिया है दवाओं के सेवन से मरीजों को कैंसर होने की संभावना थी जिसकी डर से सरकार ने 26 दवाओं को अवश्चक सूची से हटा दिया है और इस बात की जानकरी स्वास मंत्री मंसुक मंडाविया ने दिये हैं और सत्ताइश रेडियों में 384 दवाएं शामिल हैं